दोस्तों, रेल्वे एलपी के सीबीटी टू एग्ज़ाम का फाइनल रिज़ल्ट जारी होने के बाद लाखों अभ्यर्थियों के मन में काफ़ी ज़्यादा सवाल चल रहे हैं। उन सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएँगे। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, अगर आप रेलवे की किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करो तो आप सभी के लिए बम्पर धमाका ऑफ़र आया है। वाईफाई स्टडी के सभी एजुकेटर अनअकैडमी प्लस पर स्पेशल लाइव कोर्स चला रहे हैं रेलवे की एग्ज़ाम के लिए, तो आप इसका सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। इसके लिए आपको गेट सब्सक्रिप्शन पर क्लिक करना होगा, जिसकी डायरेक्ट लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर आप एक मंथ का प्लान चूज़ करते हैं तो आपको इस पर क्लिक करना होगा और इंटर रेफरल कोड में आपको ध्यान से आरआरबी स्टडी डालकर अप्लाई करना होगा और आपका जो प्लान का जो प्राइस है वो घटकर कम हो जाएगा 10 प्रतिशत, तो आप इसका लाभ उठा सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। तो देखिए दोस्तों, government of India, ministry of railway railway recruitment board की ओर से ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हुआ है C E N zero one two thousand eighteen assistant loco pilot and technician के अंतर्गत publishing of score and shortlisted candidate for aptitude test दिया दोस्तों। और इस नोटिफिकेशन में आपके सारे डाउट क्लियर कर चुके हैं रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड ने। आपके मन में जितने भी सवाल चल रहे हैं उन सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता है 21, 22, 23 जनवरी 2019 को, उसके साथ ही साथ 8 फरवरी 2019 को आरआरबी एलपी Technician की सीबीटी टू एग्जाम कंडक्ट कराई गई थी और 23 मार्च 2019 को प्रोविजनल स्कोर कार्ड जारी कर दिए गए थे एएलपी और Technician के। जी हाँ दोस्तों, और अब फाइनल रिजल्ट आ चुका है सीबीटी टू एग्जाम का एएलपी का। दोस्तों, एएलपी एंड Technician उसके साथ ही साथ Pcm कैंडिडेट आरआरबी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर अपने रिवाइज स्कोर कार्ड चेक कर सकते हैं। रिवाइज स्कोर कार्ड में मार्क्स में काफी ज्यादा बदलाव हुआ है, आप एक बार जरूर चेक कर लें, लेकिन ये फाइनल रिजल्ट है, इसमें अब चेंज नहीं होगा। जी हाँ दोस्तों, रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड ने इसकी अधिसूचना यहाँ पर दी है। दोस्तों, 16 अप्रैल 2019 तक आप अपने रिवाइज स्कोर कार्ड चेक कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको अपनी आंसर की भी चेक कर लेना है कि अभी भी क्या कोई गड़बड़ी है। दोस्तों, अगर आपको अभी भी लगता है कि रिवाइज स्कोर कार्ड जो जारी हुई है इसमें भी कुछ महा गड़बड़ी हुई है, तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में टाइप करके आप बता सकते हैं अपनी राय कि आपके कितने मार्क्स बढ़े, कितने मार्क्स कम हुए, आपका सिलेक्शन हुआ या नहीं। इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताएं, आपकी आवाज़ हम उठाने वाले हैं। दोस्तों, यहाँ पर आपकी जो कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट होगी 16 अप्रैल 2019 को ली जाएगी। और दोस्तों, कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट यानी सीबीटी थ्री एग्जाम में टोटल पांच बैटरी टेस्ट होगी। हर एक बैटरी टेस्ट में आपको बयालीस अंक लाना मैंडेटरी है। अगर आपकी एक भी बैटरी टेस्ट में बयालीस अंक नहीं आते तो आपको सिलेक्टेड नहीं किया जाएगा। एएलपी के पदों के लिए आप सीधे भर्ती प्रक्रिया से बाहर हो जाओगे। तो दोस्तों, बहुत बड़ा मौका आप सभी के लिए और अंतिम मौका है। अगर आपका सिलेक्शन हुआ है तो आपको ये मौका गंवाना नहीं है, आपको अपनी कमर अच्छे से कस लेनी है और अभी से तैयारी में जुट जाना है। आपके पास केवल 10 दिन बचे। जी हाँ दोस्तों, आरडीएसओ और उसके साथ ही साथ ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर 10 अप्रैल 2019।
से आप मॉक टेस्ट दे सकते हो, जिसके माध्यम से आपको पता चलेगा कि किस तरह से आपको EXAM देनी और किस टाइप से आपको सवाल पूछे जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर बताया गया है कि इसके पहले जो Result जारी हुआ था उसमें कुछ गड़बड़ी थी, जिसकी वजह से रिवाइज स्कोर कार्ड जारी हुए। और दोस्तों कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट में आपको विजन सर्टिफिकेट लेकर जाना है। अगर आपके पास विजन सर्टिफिकेट नहीं है तो आज और अभी बनवा ले। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि ये बहुत जरूरी है। अगर आप इसे नहीं लेकर जाते तो आपको एंट्री नहीं जाएगी EXAM हॉल में। दोस्तों ईमेल और एसएमएस के माध्यम से आप सभी को अधिसूचित किया जाएगा कि आपकी ALP के साइको टेस्ट कब और कहां पर होने वाली है। दोस्तों यहाँ पर हम बात करते हैं इसके पहले जो Result जारी हुआ था जिसमें भी महा गड़बड़ी थी और आपने आपत्ति भी दर्ज कराई होगी, आपने कितने क्वेश्चंस आपसे इग्नोर किए गए थे आपके आंसर की से, ये भी आपको पता होगा। अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके आंसर की में अभी भी कुछ गड़बड़ी है तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में टाइप करके आप बताएं। साथ ही साथ ट्विटर हैंडल पर भी आप टैग करें रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड को। दोस्तों लाखों अभ्यर्थियों द्वारा एक ही सवाल बार बार हमारे कमेंट बॉक्स में पूछा जा रहा है कि Pcm और Technician का कटऑफ और Result कब तक जारी होगा। तो दोस्तों आप सभी को अपडेट करना चाहता हूं, यहां पर भी जानकारी दी है कि जब आपका कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट यानी CBT 3 EXAM का Result जारी होगा, उसी के साथ साथ Technician और Pcm कैंडिडेट का भी Result जारी होगा, जिसमें आपकी पूरी कटऑफ लिस्ट होगी। और लाखों अभ्यर्थियों द्वारा एक ये सवाल पूछा जा रहा है कि अगर ALP का कटऑफ से अगर उनके कम मार्क्स आ रहे Technician के लिए तो क्या उनका सिलेक्शन होगा। तो दोस्तों हो सकता है उस बोर्ड का जो कटऑफ जाएगा उस पर डिपेंड करेगा कि आपका सिलेक्शन होगा या नहीं। टोटल 19 आरआरबी का अभी तक Result एन कटऑफ जारी हुए, आप आरआरबी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं। साइको टेस्ट के लिए बुक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जहां से आप बुक को आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं।